दोस्तों, YASH जो हैं वो ramayan से, जो उनका नाम आ रहा था कि रामा ramayan से जुड़े हैं, रावण का किरदार कर रहे हैं, अब इसमें बहुत बड़ा ट्विस्ट आ गया। ये ट्विस्ट क्या है इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन आप भी सोच रहे होंगे कि ramayan में इतना मेरी दिलचस्पी क्यों है, क्योंकि ramayan का सब्जेक्ट ही ऐसा है। इसलिए मैं हमेशा कोई भी खबर होती है मैं आपके पास लेकर आता हूं, आपको बताता हूं कि ramayan से जुड़ी अब क्या खबर आ रही है, क्या अपडेट्स आ रहे हैं। आप भी सोच रहे होंगे कि शूटिंग भी शुरू हो गई, स्टार कास्ट भी आ गए, उसका बजट भी मैंने बता दिया, जो कैरेक्टर हैं, जितने भी आर्टिस्ट हैं उनका फीस भी मैंने बता दिया, ranbir kapoor कितना ले रहे हैं, साई पल्लवी कितना ले रही हैं, सनी पाजी ने मूवी के लिए कितना चार्ज किए हैं। तो अब इसमें क्या ट्विस्ट आया, तो मैंने आपको शुरू में ही बताया कि YASH जो है इससे अलग हो रहे हैं। तो ये खबर कितना सच है कितना गलत वो है मैं पूरे वीडियो में बताऊंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों के साथ, सगे संबंधी और रिलेटिव के साथ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और बेल आइकन अभी तक नहीं दबाया तो बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और कोई भी ऐसे न्यूज़ से आप वंचित ना रह जाएं। आपके पास फटाफट मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा और आप मेरे वीडियो को देख सकते हैं। उसके अलावा कमेंट करते रहिए, हमेशा बोलता हूं कि कमेंट आपका बहुत वैल्यूएबल होता है, उससे पता चलता है कि आप मेरे किस वीडियो को ज़्यादा लाइक करते हैं, किसको डिसलाइक करते हैं, किस में ज़्यादा व्यू मिलता है और कैसे वीडियो को मैंने बनाना चाहिए। तो आप लोगों का मार्गदर्शन भी मिलता है। इसलिए मैं प्रयास करता हूं आपके कमेंट का जवाब दूं। कई बार समय नहीं मिलता तो नहीं जवाब दे पाता, लेकिन मैं प्रयास जरूर करता हूं जब भी मुझे मौका मिलता है आपके सवालों का जवाब दूं और आपसे कनेक्ट होने का प्रयास करूं। तो चलिए देर नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप जैसा कि जानते हैं कि कुछ दिन पहले सुभाष घई ने इस एक इंस्टाग्राम पर शेयर किया था एक फोटोग्राफ्स, और उसके बाद उन्होंने सबको टैग करके लिखा था कि काफ़ी लंबा चौड़ा मैं उस पर वीडियो बना चुका हूँ कि ranbir kapoor को टैग किया था, साई पल्लवी, sunny deol और YASH को, सारे को टैग किया था। फिर अचानक से ऐसा क्या हो गया कि YASH जो है उनको लेकर एक खबर आ रही है कि वो ramayan नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो खबरें हैं वो पूरा जो टाइम्स ऑफ इंडिया में देख लीजिए, हर जगह ये खबर आने लगी। मैंने भी जिससे पता कर सकता हूँ, जो मेरे कुछ अन, मतलब जानने वाले लोग हैं उनसे भी प्रयास किया जानने के लिए, तो उन्होंने बोला देखिए खबर कैसा है खबर नहीं है ये तो मैं कंफर्म नहीं है, लेकिन ऐसी फिल्म इंडस्ट्री के अंदर एक घूम रही है बातें, क्योंकि YASH जो है वो इस मूवी को करने से, रावण का किरदार करने से बैक हो गए, वो ये नहीं करना चाहते, ऐसा खबर है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से अलग हो रहे हैं जो YASH है इस मूवी के। जैसा कि दोस्तों उनको उनका फीस मैंने नहीं बताया था, उनका फीस 80 करोड़ एक मूवी के लिए, मतलब एक पार्ट के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि Ramayan 3 पार्ट में बन रहा है, तो एक पार्ट के लिए उन्होंने 80 करोड़ चार्ज किया था। और जो प्रोड्यूसर है, प्रोडक्शन कंपनी है, उनको दे भी रहे थे, क्योंकि YASH कोई ऐसा छोटा नाम नहीं है। आज YASH किसी मूवी के साथ जुड़े तो ऐसे ही बूम कर जाता मूवी। मतलब आज उनको ये नहीं बोल सकते साउथ फिल्म इंडस्ट्री के स्टार हैं, आज वो पैन इंडिया बोल सकते हैं, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री बोल लीजिए कि पूरा इंडियन सिनेमा में वो रूल करते हैं, उनकी पिक्चर का वेट करते हैं, चाहे आप केजीएफ का दोनों पार्ट उठा लीजिए। और जब उनकी टॉक्सिक का जो टीजर रिलीज किया था उन्होंने केवल अपना लोगों के लिए, उसका व्यू देख लीजिए कि कितना व्यू कहाँ से आया था। मैं आपको लगेगा कि जितना नॉर्थ इंडिया में व्यू आया था वो कहीं भी आप साउथ इंडियन लोगों से कंपेयर करके कम नहीं आंक सकते। तो YASH का एक जलवा है नॉर्थ इंडिया में भी। लेकिन अब ये ऐसी कैसी खबर आ गई कि YASH अगर हट जाते हैं तो ये बहुत बड़ा सेटबैक होगा मूवी के लिए, क्योंकि YASH को लोगों ने आंखों में जमा लिया था, दिमाग में जमा लिया था। मेरे जैसे लोग जो मानते हैं कि YASH जो है रावण के किरदार के साथ बहुत अच्छा न्याय करेंगे, उनका पर्सनालिटी, उनकी डायलॉग डिलीवरी, उनकी स्टाइल और बोलने में एक साउथ इंडियन लोग भी अगर जो डिक्शन होता है ना, अगर वो किसी चीज़ को बोलते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से बोलते हैं, उनका जो चाल होता है उनका हर तरीके से, क्योंकि काफ़ी संस्कृति से जुड़े होते हैं तो उनका कैरेक्टर भी उस तरह से होता है। तो YASH अगर ये मूवी नहीं करेंगे तो बहुत ज़्यादा सेटबैक होगा। लेकिन ये बताया जा रहा है कि मूवी अगर नहीं करते हैं YASH तो इस मूवी के साथ जुड़े रहेंगे। वो किस तरह, क्योंकि YASH बोल रहे हैं कि मैं इस मूवी के साथ एज ए प्रोड्यूसर, फिनांसर के तौर पे जुड़ूंगा, इसे मैं फिल्म में मैं पैसे लगाऊंगा या प्रोड्यूस करूंगा, जो बोल सकते हैं आप, और एज ए प्रोड्यूसर वो जुड़ेंगे, इसके पार्ट होकर रहेंगे। लेकिन दोस्तों जो लोग भी YASH को जानते हैं और जो लोग भी YASH को मानते हैं वही जरूर मानते हैं कि YASH अगर इस मूवी में रहते तो बहुत मजा आ जाता। रावण के किरदार से लेकर एक कैरेक्टर जो डेवलप होता है, देखिए राम जी का कैरेक्टर और राम जी राम जी तब है कि जब रावण का किरदार भी इतना मतलब बोल सकते दुर्दांत आदमी की तरह था, जिसकी वजह से राम जी का जो जो एक राम जी श्री राम प्रभु श्री राम बने। ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि प्रभु श्री राम होने में रावण का किरदार, लेकिन रावण इतना बड़ा लार्जर देन लाइफ, मतलब उस समय के हिसाब से देखिए विलन है कि राम जी जैसा आदमी ही उसे मार सकता है, उसके दुर्गति कर सकता है। तो रावण इतना उस कैरेक्टर को, ऐसा नहीं कि छोटा मोटा आदमी को अगर रावण बना देंगे तो दर्शकों में मजा नहीं आएगा। आपको अगर मजा चाहिए, आनंद चाहिए, तो सामने वाला जो रावण का किरदार कर रहा है वो भी दमदार हो, तब जाके मजा आएगा रोल में। जैसे कि अब हनुमान जी हैं तो सनी पाजी एकदम हनुमान कैरेक्टर के लिए फिट है।
आपको देखेंगे तो हनुमान जी बन के आएंगे तो सनी पाजी लगेंगे हनुमान ही है, व्यक्तित्व उनका हनुमान जी की तरह है। जो सीता माता का रोल जो साई पल्लवी कर रही तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि उनसे ज्यादा मतलब अच्छा, मतलब आप देखेंगे साई पल्लवी के कोई भी रोल तो पूरा पूरा का पूरा इंडियन कल्चर, इंडियन संस्कृति की तरह लगती हैं। आप उनके मतलब उनके भाव में, उनके एक्टिंग में ऐसे भी आपको देखने को लगेगा। अगर इमेजिन करेंगे माता सीता का तो दो चार और, और हीरोइन को रख लीजिए और साई पल्लवी को रख लीजिए तो आपको पता चलेगा कि साई पल्लवी डिजर्व करती है माता सीता के रोल के लिए। तो इसलिए हर कैरेक्टर में एक्टर आना अच्छा होना चाहिए। जो भी प्रभु श्री राम का जो स्टोरी है Ramayan में, तो जो भी है उसमें सब कैरेक्टर में ऐसा होना चाहिए, हर किरदार दमदार एक्टर होना चाहिए जिससे कि दर्शकों तक वो बात पहुंचे और एक मूवी ऐसी बने कि दो लोग सदियों तक इस मूवी को याद रखें, फिल्म इंडस्ट्री जब तक रहे। तो ऐसा मेरा मानना था। लेकिन देखिए अब ये न्यूज़ है, खबरों की तो कोई ऑफिशियल तो इसका अनाउंसमेंट हुआ नहीं कि YASH नहीं कर रहे, लेकिन मेरे हिसाब से अगर नहीं करेंगे तो बहुत सेटबैक केवल सब आप लोगों के लिए नहीं होगा, मेरे लिए भी बहुत बड़ा सेटबैक है, क्योंकि मैं भी चाहता था कि YASH इस मूवी को करें। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिर इसमें कोई ऑफिशियली आएगा ना तब मैं आपसे जिक्र करूंगा और बताऊंगा कि सही में सच्चाई क्या है। लेकिन अभी फिलहाल तो ये न्यूज आ रहा है तो मैंने आपके साथ शेयर किया। आप मेरा वीडियो कहां से देखते हैं वो भी बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी वीडियो में अगले अंक में, तब तक के लिए धन्यवाद।